Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Maths booster competitive classes में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। उदय सर बहुत बहुत नमस्कार। <clears throat> ओके, तो नमस्ते सर।
सर नमस्कार नमस्कार।
तो ये क्वेश्चंस लेकर के हम जो सर अभी स्टार्ट करा रहे थे आपको, इसको लेकर के हम आगे बढ़ेंगे इन्हीं क्वेश्चंस को। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि अगर किसी त्रिभुज की पर्वत की त्रिज्याएँ ये दी गई हैं तो आपको बताना है कि सॉरी भुजाएँ ये दी गई हैं तो परिवत की त्रिज्या क्या होगी। ठीक है ना, परिवत जानते हैं आप सभी लोग ना, परिगत वृत्त सरकम सर्कल, आपको बताना है कि इसकी त्रिज्या क्या होगी। तो एक आपके सामने ट्रायंगल बना हुआ है, ट्रायंगल है और उसकी साइड्स दी गई हैं, आपको बताना है कि इसकी इससे जो बाहर से सर्कल जाएगा इसकी त्रिज्या क्या होगी। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली फार्मूला याद करना पड़ता है। इसका फार्मूला होता है capital R equals to A B C by four delta. Capital R is equal to A B C by four delta. तो आपके सामने जो साइड दी गई है ए बी सी है फिफ्टीन है ए, बी के सामने की साइड है ट्वेंटी और सी के सामने की साइड है ट्वेंटी फाइव। चलिए तो शुरू करिए जल्दी से, बताइए आंसर क्या होगा। A B C is equal to four delta solve कीजिए। तो डेल्टा निकालने के लिए इसमें मेहनत करनी पड़ती है आपको। तो डेल्टा निकालने के लिए पहले आपको एस निकालना पड़ेगा, अर्ध परिमाप A plus B plus C by two. Okay, तो S equal to A plus B plus C by two. A कितना है आपके पास में, पंद्रह प्लस बीस प्लस पच्चीस।
लोकेश सर ये एक समकोण त्रिभुज बन रहा है।
जी सर,
समकोण त्रिभुज बन जाएगा ना, 625, 400 और 225, तो एक दूसरे को आधा आधा छः सौ पच्चीस।
एग्जैक्टली सर। और समकोण त्रिभुज में जो कर्ण का मध्य बिंदु होता है वो सभी से समान दूरी पर होता है।
जी जी।
एग्जैक्टली, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से कर्ण का मध्य बिंदु जो है, कर्ण अपने पास 25 बन रहा है। वाह सर, बहुत शानदार ऑब्जर्वेशन है।
साढ़े बारह
तो क्योंकि यहाँ पर ये 25 है और इसका जो आधा वाला पॉइंट आएगा 12.5, तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए कितना अच्छा आइडिया दिया यहाँ पर सर ने। तो इसकी जो त्रिज्या होगी वो होगी 12.5 सेंटीमीटर। बिल्कुल सही, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज हमारा बहुत सारा समय खराब हो जाता है A B C upon four delta से। तो हमें ये देखना चाहिए कि ट्रायंगल कैसा है। जैसे यहाँ पर अभी अभी देख लिया अपन ने, 225 और 400 625 हो जाता, मतलब ये जो त्रिभुज बन रहा है ये त्रिभुज अपना कौन सा बोलते हैं, right angle triangle.
समकोण त्रिभुज,
हम्म Yes.
right angle triangle.
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला question done, first question done.
सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे है कि अगर एक त्रिभुज की भुजाएँ three x plus four y and four x plus three y and five x plus five y जहाँ एक्स और वाई लेस देन जीरो है, तो आई थिंक सर इसके लिए सबसे बेटर मेथड यही है कि x plus y less than zero है तो हम एक्स जीरो कह रहा sir, x and y less than zero है तो अपन जीरो से कोई छोटा पॉइंट मान लें, क्यों सर?
बिल्कुल सर, इसमें जीरो से छोटी वैल्यू ले ली
निगेटिव है, so x equal to minus one minus two लेके चलने sir,
x is equal to minus one minus two.
X equal to minus one और y equal to minus two हम लेकर के चल देते हैं यहाँ पे, और चलिए देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो पहली जो हमारे पास साइड आएगी ए सपोज कर लेते हैं three x plus four y, तो minus three and minus eight मतलब ये हो गई कितना माइनस इलेवन, और दूसरी साइड हमारे पास हो रही है b equals to four x plus three y, four x यानी minus four and three y means minus six minus ten, and तीसरी side c equal to five x, five into minus one minus five and five into y minus five two ज़ा ten minus ten that is equal to minus fifteen. अब उदय सर यहाँ पर ये बताइए कि तीनों साइड तो निगेटिव आ रही हैं, प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे, तो क्या यहाँ लेस देन वन होना था क्या?
मुझे लग रहा है कि यहाँ पे एक्स वाई की वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए थी क्या क्वेश्चन में?
हाँ, क्योंकि एक्स वाई जो है अगर कुछ भी आप रखोगे,
या इसमें सबसे बड़ी, सबसे बड़ी तो सर इसमें कौन सी हो जाएगी, माइनस की दस हो जाएगी। चलिए सर, अरे वो तो छोड़ दीजिए सर, ये भुजाओं की लंबाई है, निगेटिव चिन्ह हटा दीजिए।
चलिए मान लेते हैं अभी निगेटिव चिन्ह हटा देते हैं, तो इसका मॉडुलस ले लें तो ग्यारह हो गया, ये दस हो गया और ये पंद्रह हो गया,
जी जी,
ठीक है ना। और अगर दो, जो एक कंडीशन बताई थी आपने कि दो भुजाओं का सम अगर तीसरे से ज़्यादा हो, स्क्वायर लगता है, A square B square C square, तो एक सौ इक्कीस इसका हो गया सौ और पंद्रह का हो गया दो सौ पच्चीस।
पच्चीस, अच्छा हाँ हाँ, दो सौ पच्चीस,
चलिए तो अब देखते हैं इन दोनों का सम जो आ रहा है सर वो दो सौ इक्कीस आ रहा है,
दो सौ पच्चीस बड़ा है इसमें, अधिक कोण त्रिभुज होगा,
है ना, इसमें आ रहा है दो सौ इक्कीस और ये कितना है दो सौ पच्चीस। तो यदि एक कोई भुजा का स्क्वायर, जैसे यहाँ पे आ रहा है C square greater than A square plus B square हो, तो बनने वाला त्रिभुज कैसा होता है?
सबसे बड़ी भुजा
अधिक कोण त्रिभुज, बिल्कुल ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल।
ऑब्ट्यूस एंगल जी, ऑब्ट्यूस एंगल
तो करेक्ट आंसर यहीं पर है ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, और इसका आंसर भी है ए, अधिक कोण त्रिभुज, करेक्ट। तो देखिए इसमें सब कुछ करने की जरूरत नहीं है, ओके, नहीं तो हमको इनकी साइड्स लेकर के अलग-अलग सॉल्व करना पड़ेगा, वो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। ए बी सी लेकर के फिर हमको तीनों चीज़ें निकालनी पड़ेंगी, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, उसमें समय बहुत ख़राब होगा। चलिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन चलते हैं, ये भी ट्रिक से हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक 50 मीटर ऊंचे स्तंभ पर एक झंडा लगा हुआ है। यदि झंडे के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण एक ऐसे बिंदु से जो स्तंभ की ऊंचाई के बराबर स्तंभ के धरातल बिंदु से दूर है 60 डिग्री है, तो झंडे की ऊंचाई आपको बताना है। तो चलिए पहले डायग्राम इसका बना लेते हैं। एक 50 मीटर ऊंचा जो है झंडा है, एक 50 मीटर ऊंचे स्तंभ पर एक झंडा लगा। अच्छा, स्तंभ 50 मीटर है, उस पर ऊपर झंडा लगा है। तो मान लीजिए ये यहाँ तक फ्लैग है और यहाँ तक ये स्तंभ है। एक 50 मीटर ऊंचे स्तंभ पर एक झंडा लगा है। यदि झंडे के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण, यदि झंडन झंडे के उच्चतम बिंदु का एक होता है उन्नयन, एक होता है अवनमन। उन्नयन कोण एक ऐसे बिंदु से जो कि स्तंभ की ऊंचाई के बराबर स्तंभ से धरातलीय दूरी पर है, 60 डिग्री है। सर तो ये बताइए कि यहाँ पर ये पॉइंट इधर होना पड़ेगा क्या?
एक मिनट सर, मैं बाहर था ध्यान।
क्वेश्चन की लैंग्वेज बड़ी अद्भुत है।
कह रहा है कि पचास मीटर
हाँ, यदि झंडे के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण, मतलब टॉप का उन्नयन कोण जो है एक ऐसे बिंदु से जो स्तंभ की ऊंचाई के बराबर है, तो स्तंभ की ऊंचाई अपन ने x मान ली है, कोई दिक्कत नहीं, नहीं स्तंभ की ऊंचाई अपन ने 50 दे रखी है, तो ये भी सर 50 होगा और 50 से लेकर के ये यहाँ पे इसका उन्नयन कोण बन रहा है।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
हम्म,
पचास कह रहा पचास मीटर ऊंचे स्तंभ पर एक
अब ये है कि 60 डिग्री झंडे के उच्चतम बिंदु का, यदि झंडे के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण एक ऐसे बिंदु से जो स्तंभ की ऊंचाई के बराबर स्तंभ के धरातली बिंदु से दूर है। सर ये प्रॉब्लम हो रही है कि उन्नयन कोण इसका कहाँ से निकालना है, इस पॉइंट से निकाला जाए कि इस पॉइंट से निकाला जाए?
हम्म, बड़ा थोड़ा सा कॉमा का ही समझना है सर इसमें। यदि झंडे के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण उन्नयन कोण एक ऐसे बिंदु से जो स्तंभ की ऊंचाई के बराबर, वही ऊपर से सर, ऊपर से, स्तंभ के ऊपर से।
हम्म, हाँ ठीक है, क्योंकि स्तंभ के बिंदु से जो स्तंभ की ऊंचाई के बराबर है तो ऊपर से ही सर 60 डिग्री है, तो झंडे की ऊंचाई क्या होगी? चलिए एच मान लेते हैं। तो दो ट्रायंगल अपने पास बन चुके हैं सर, मगर दूसरे ट्रायंगल का सर एंगल नहीं दिया है, दूसरे ट्रायंगल का सर हमारे पास एंगल नहीं दिया है। मुझे नहीं लग रहा सर ये ऊपर से होगा, ये कोण मुझे लग रहा है नीचे से देना चाहिए इसको। धरातलीय बिंदु से दूर है, एक ऐसे बिंदु से जो कि स्तंभ की ऊंचाई के बराबर स्तंभ के धरातलीय बिंदु से दूर है, एक ऐसे बिंदु से जो कि स्तंभ की ऊंचाई के बराबर के स्तंभ से धरातलीय बिंदु से दूर है, मतलब इस बिंदु से दूर है।
धरातल हाँ धरातल नीचे वाला नीचे हद है, इतनी कंफ्यूजन वाली लैंग्वेज है।
लैंग्वेज कंफ्यूजन वाली है सर। अब बात यह है सर, अगर ये 60 डिग्री देता तो इसको ये एंगल देना पड़ता और ये एंगल इन्होंने दिया नहीं है, तो आई थिंक ये क्वेश्चन जो है यहाँ पे 60 ना हो करके यहाँ पे 60 मानना पड़ेगा अपन को, तभी अपन कुछ कर पाएंगे। तो tan 60 equal to perpendicular h plus 50 upon base हो गया कितना, x।
हम्म, करेंगे नहीं हो पाएगा, नहीं हो।
अब ये भी पता नहीं है।
एक चलिए आप करिए, मैं इसे ग्रुप में डालता हूँ सर, आप इसे आगे बढ़िए, मैं इसे करता हूँ।
ठीक है सर, ये प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है। चलिए सर इसको मैं ही ग्रुप में डाल देता हूँ, देखते हैं क्या करते हैं लोग। चलिए मित्रों अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है sine inverse cot inverse x plus one equal to cos of tan inverse x. तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो एक जो आपके पास में लेफ्ट साइड में एक्सप्रेशन है वो आपके पास में किसमें है, साइन में है, और एक आपके पास में जो एक्सप्रेशन है वो कॉस में है। तो कह रहा है कि x की वैल्यू क्या होगी। तो बेटर होगा कि हम इसको या दो साइन पूरा पूरे को x की फॉर्म में लिख लें। तो ये लिखा हुआ है मेरे पास sine of cot inverse x plus one और equal to cos of bracket में है टेन इनवर्स एक्स। तो देखिए इसको जल्दी से करते हैं। कॉट मतलब कितना होता है, इसके नीचे कुछ नहीं है मतलब वन है। कॉट मतलब होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो साइन ऑफ, यदि मैं इसको साइन इनवर्स की फॉर्म में लिखूं तो कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर है वन और हाइपोटेनस बनेगा under root one plus x plus one का स्क्वायर। तो मैं इसको लिख देता हूँ वन का स्क्वायर और एक्स प्लस वन का स्क्वायर, ये बन गया। और इसी तरीके से ये कॉस है, और अगर इसको मैं कॉस इनवर्स एक्स में तोड़ूँ तो ये देखिए यहाँ परपेंडिकुलर एक्स है, बेस वन है, तो बेस अपॉन हाइपोटेनस यदि टूटेगा तो कॉस इनवर्स बेस बन जाएगा वन और हाइपोटेनस बनेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो अब देखिए एलिमिनेट हो जाएगा, तो कुल मिला के अपने पास क्या आ चुका है, one upon one plus, sorry यहाँ पे अंडर रूट आएगा, one upon one plus one plus x square equal to one upon under root one plus x square. दोनों तरफ का स्क्वायर कर दीजिए और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो one plus x square equals to one plus one plus x का होल स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one plus x square equal to one plus one plus x square plus two x. तो देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर से one plus x square cancel हो चुका है, तो two x plus one equal to zero, it means two x equal to minus one, तो x equal to minus one upon two is the answer. Check करते हैं, D is the correct option. बताइए क्लियर है?
Yes sir.
Okay, next question चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर के बाद question number five. Tan inverse x plus cot inverse x, भाई इसमें तो कुछ करना ही नहीं है, इसका मान पाई बाई टू होता है, देखो और ताला लगाओ वाला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन फिजिक्स का है, थोड़ा सा टाइम लेगा फिजिक्स का क्वेश्चन। एक गेंद को दिए गए वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है, वह अधिकतम 100 मीटर तक पहुंचती है। दूसरी बार उसे दुगने आरंभिक वेग से फेंका जाता है तो गेंद कितने अधिकतम ऊंचाई तक पहुंचेगी। देखिए h का फॉर्मूला कितना होता है, h इक्वल टू होता है u square upon two g. Okay, तो h जो होता है u square upon two g होता है। तो ध्यान से देखिए h इक्वल टू कितना हो गया, h proportional to u square हो गया। ये अधिकतम की मैंने कंडीशन लिखी है, अधिकतम की कंडीशन बनी है u square upon two g. आप पूछेंगे कहाँ से आई है, तो देख लीजिए कोई बॉल है, आपने इसको फेंका है, मैक्सिमम हाइट h पर गई है, तो अंतिम वेग कितना होगा इसका जीरो, प्रारंभिक वेग कितना होगा u। तो फॉर्मूला होता है v square equal to U square plus two A S. तो v का मान जीरो, u का मान जो भी होगा u square plus two, acceleration कितना लगेगा माइनस जी, और h हाइट ऊपर की तरफ है तो minus U square equal to हो गया माइनस का टू जी एच, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया तो h इक्वल टू हो गया U square upon two g. तो कुल मिलाकर के h is proportional to U square, h is proportional to U square. तो देखिए शुरुआत में आपने फेंका था, वेग u था, तो वेग कितना तक गई थी, 100 मीटर गई थी, तो शुरुआत में 100 गई थी। अब इसको दो गुने वेग से फेंक दिया है तो टू you का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो फोर बाहर निकलेगा, four multiply by U square, और यू स्क्वायर के लिए हाइट कितनी थी 100, तो आंसर फोर इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड। क्लियर? तो आंसर इसका होगा four hundred metre. So simple, अगर आप u को डबल करेंगे तो वेग कितना गुना, हाइट कितने गुने हो जाएगी, चार गुने, क्योंकि दो का स्क्वायर चार हो जाएगा। डन, क्लियर है एकदम?
Sir.
Yes. Next question number seven है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि एक प्रक्षेप गति का समीकरण निम्न सूत्र से व्यक्त किया जा रहा है आपके सामने। एक प्रक्षेप गति का समीकरण आपके पास दिया गया है y equal to A x minus B x square, ये समीकरण दिया गया है, तो आपको प्रक्षेप का परास बताना है। तो देखिए आपके पास जो प्रक्षेप का परास निकालने का समीकरण होता है, एक तो आप स्लोप निकाल लें, ठीक ना, प्रोजेक्टाइल का जो होता है क्या निकालना आपको, प्रक्षेप की परास बतानी है यहाँ से, ठीक है ना।
तो कैसे बता सकते हैं आर टेन थीटा, कुछ एक रिलेशन हुआ करता है प्रक्षेप की परास का। देखिए सबसे पहले x tan theta minus one upon two u square cos square theta. जो हमारे पास प्रक्षेप का समीकरण होता है वो होता है हमारे पास y is equal to x tan theta minus half, प्रक्षेप का समीकरण one upon two x tan theta minus one upon two g x square upon u square cos square theta, ऐसा कुछ। हाँ यही आता है मेरे ख्याल से समीकरण, बिल्कुल। तो इसको थोड़ा संभाल करके लिखिए। तो y is equal to x tan theta minus, इसको प्लस कर लो अगर तो माइनस ही रहने दो, तो one upon two u square cos square theta into x square, ठीक है ना। एक फॉर्मूला आपके पास बन जाएगा और इसको करके एक फॉर्मूला भी आपके पास बन जाएगा कि हम डायरेक्टली कैसे निकालते हैं प्रक्षेप की परास। तो परास का फॉर्मूला क्या होता है भाई? परास का फॉर्मूला होता है r is equal to u square sine two theta by g. ये होता है परास का formula, u square sine two theta by g. इसको लिख सकता हूँ मैं r equal to u square sine two theta, मतलब कि two sine theta cos theta upon कितना, जी। तो अब मेरे पास देखिए ध्यान से, इस क्वेश्चन को यदि कंपेयर किया जाए a x minus b x square, तो यहाँ पे ए कितना दिख रहा है मुझे, ए दिख रहा है टेन थीटा, और बी कितना दिख रहा है, बी दिख रहा है one upon two u square cos square theta. Okay, ये है सिचुएशन। ठीक, तो हमें बताना है कि परास क्या होगी और परास का फॉर्मूला ये हुआ करता है। तो r इक्वल टू, यदि मैं यहाँ पर u स्क्वायर और मुझे कॉस स्क्वायर थीटा बनाना है तो मैं u स्क्वायर तो रखूँगा, u square sine two theta, u square sine two theta upon g होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यदि मैं u स्क्वायर रखूँगा, मैंने एक काम किया, मैंने कॉस थीटा का ऊपर मल्टीप्लाई किया और कॉस थीटा का नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। कॉस थीटा का ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया और कॉस थीटा का नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। जी तो है ये नीचे मेरे पास, यहाँ पे जी भी आएगा, जी है मेरे पास में, और U square cos square theta. अब देखिए मैंने कॉस का ऊपर मल्टीप्लाई किया था, कॉस का नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, तो इधर पे क्या क्या बच गया है, यू स्क्वायर यूज हो गया, कॉस स्क्वायर यूज हो गया, इधर बचा है टू, इधर पे साइन थीटा, और ये जो कॉस लिखा हूं मैं इसको इसके साथ में ला देता हूं तो ये बन जाएगा कॉस थीटा। अब देखिए U square cos square theta upon g, ठीक है ना, U square cos square theta upon g हमारे पास क्या बनेगा, तो देखिए हमारे पास यू स्क्वायर यहाँ पे जी रहेगा, तो जी अपॉन इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, आर इक्वल टू, अच्छा एक टू बाकी है, ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ r is equal to one by g divided by U square cos square theta, ठीक है, ये लिख दिया मैंने, इंटू टू टेन थीटा। अब देखिए आपका आंसर बनने वाला है, थोड़ा सा कठिन लगा है बट आंसर आपका बनने वाला है। तो वन अपॉन जी, देखिए ये इसको अपॉन में लिख दिया है, तो g upon U square cos square theta कितना हो जाएगा टू बी, क्योंकि यहाँ से टू ऊपर चला जाएगा तो two b equal to g divided by U square cos square theta. तो ये कितना हो गया हमारे पास में वन अपॉन टू बी, और ऊपर कितना है टू, और टेन थीटा की वैल्यू किसके इक्वल है, ए के इक्वल है, तो टू से टू कैंसिल हो गया, आंसर आ गया है ए अपॉन बी। तो याद कर लीजिए डायरेक्टली फॉर्मूला कि अगर आपके पास कोई प्रोजेक्टाइल की इक्वेशन दी गई है y equal to A x minus B x square, तो जो इसका हॉरिजॉन्टल रेंज यानी कि क्या बोलते हैं उसको, क्षैतिज परास, ये कितना होता है ए अपॉन बी, और ये इतनी मेहनत करके आता है, तो आपको इतनी मेहनत नहीं करना है, बट ये भी फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। ये क्या है, इसके प्रक्षेप पथ का समीकरण है, ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी है। Okay, so y is equal to x tan theta minus g x square upon g x square upon u square cos square theta, ठीक है ना, g x square upon one upon two भी आता है, sorry one upon two g x square upon u square cos square theta. तो इसको आप ऐसा बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, y is equal to x tan theta minus g upon two U square cos square theta into x square. ये नोट कर लीजिए, ये आपसे पूछा जा सकता है इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी प्रक्षेप पथ के समीकरण के रूप में। बताइए क्लियर है सभी को?
Yes sir.
Okay, next question की तरफ चलते हैं। अगला सवाल ये हो गया, इसका डायरेक्टली फार्मूला भी याद कर लीजिए, इसका डायरेक्टली फार्मूला होता है ए अपॉन बी।
देखिए क्या कहा जा रहा है इस सवाल में। इस सवाल में कहा जा रहा है कि आपके पास कह रहा है एक कण क्षैतिज से 30 डिग्री कोण बनाते हुए इतने सेंटीमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से फेंका जाता है, तो आपको बताना है इसका उड्डयन काल क्या होगा। तो भाई t इक्वल टू कितना होता है, two u sine theta by g, उड्डयन काल यानी टाइम ऑफ फ्लाइट का derivation two u sine theta by g. तो टू इंटू यू की वैल्यू कितनी दी है, टू नाइन फोर थ्री, भाई बड़ी ज़बरदस्त वैल्यू दे दी है, two nine four three C G S unit में वैल्यू दी गई है। साइन थीटा यानी कि sine theta one by two हो जाएगा, अपॉन जी की वैल्यू कितनी है नाइन एट्टी वन। तो टू से टू कैंसिल हो गया और एक तिया तीन तो नौ त्रिक सत्ताईस, मेरे ख्याल से तीन बार ये चला जाएगा। तो नौ सौ इक्यासी में तीन का गुणा करके देख लेते हैं, देर किस बात की, तीन अट्ठे चौबीस की चार, कैरी आई दो, तीन नाम सत्ताईस और दो उनतीस, दो हज़ार नौ सौ तिरालीस, तीन बार। तो आंसर कितना आ गया, तीन सेकेंड। तो करेक्ट आंसर इसका होगा बी, थ्री सेकेंड, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, ये भी डन हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन है, आ, समीकरण lambda y square plus one minus lambda square plus x y minus lambda s square द्वारा निरूपित रेखाओं के बीच का कोण क्या होगा। भाई कोण तो बाद में ज्ञात करो, सबसे पहले दोनों के गुणांकों को जोड़ दिया करो, ए प्लस बी। तो ए प्लस बी का मान कितना आ गया, जीरो। आंख मूंद करके कोण कितना होगा भाई साहब, नाइन्टी डिग्री, ठीक ना। अगर ए प्लस बी का मान जीरो आ जाएगा तो कोण कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री। और बाकी के लिए प्रोसेस हुआ करती है, टेन थीटा का फॉर्मूला हुआ करता है, आप लोग को याद होगा। अगर आपके पास कोई रेखा दी गई है, चलो सवाल तो उठा लें। अगर आपके पास कोई रेखा दी गई है a x square plus two h x y plus b y square, जो कि समघातीय समीकरण है द्वितीय कोटि का, मूल बिंदु से जाने वाली दो रेखाओं के युग्म को निरूपित करता है। ओके, क्या समीकरण की बात कर रहा हूँ, a x square plus two h x y plus b y square equal to zero. तो इनकी दोनों रेखाएं जो हैं मूल बिंदु से जाएंगी, इनके बीच का जो कोण होगा थीटा, उसके लिए जो टेन थीटा निकलेगा equal to acute angle two under root h square minus a b upon a plus b. Okay, ये होगा इसके बीच का कोण। और अगर यहाँ पे देख लीजिए, अगर टेन नाइन्टी इन्फिनिटी आ जाएगा तो इसके लिए ए प्लस बी को क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। तो कहीं भी ए प्लस बी जीरो हो जाए तो आंसर आंख मूंद करके थीटा इक्वल टू कितने डिग्री, पाई बाई टू रेडियन या नाइन्टी डिग्री। चलिए दो सेकंड का वक्त लीजिए, इस फार्मूले को नोट कर लीजिए। देखिए मैं जो आपसे कह रहा था कि आपके पास यदि रेखा का समीकरण है a x square plus two h x y plus b y square equal to zero. ये समघातीय समीकरण को रिप्रेजेंट करता है और रेखा के समघातीय समीकरण में जो टेन थीटा का मान तो मैंने आपको बता दिया कि tan theta is equal to होता है mod of two of under root h square minus a b upon a plus b. अब ये जो इससे दो रेखाएँ जाती हैं, इसकी पहली रेखा है मान लीजिए y बराबर एम वन एक्स और y बराबर एम टू एक्स। तो इन दोनों रेखाओं के लिए ये दोनों रेखाएँ एक तरीके से इस समीकरण का मूल हो गई, इस समीकरण का मूल, क्योंकि ये जो समीकरण है इन दोनों रेखाओं के गुणन से मिलके बनेगा। y one y minus m one x और y minus m two x बराबर क्या, जीरो। ये समीकरण को रिप्रेजेंट करता है। क्यों? क्योंकि ये रेखा युग्म है। तो इसमें मैं दो बातें आपको बताना चाहूँगा मित्रों कि अगर m1 one plus M two है, m1 plus m two equal to minus two h upon b लिख लीजिए, और m1 one into M to बराबर होता है a upon b। तो ये रिलेशन में भी कई बार क्वेश्चन आता है, इससे बहुत ज़्यादा आता है। तो m1 plus m two equal to minus two h upon b और m1 into m two equal to a upon b. ठीक है सूरज sir?
Yes sir yes sir yes sir
Yes sir.
जी सर।
okay sir.
चलिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोगों ने कर लिया, देखते ही क्वेश्चन नंबर नाइन। अगला क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि भैया अगर आपके पास में ये समीकरण आपके पास में दिया गया है, है ना, द्वितीय घात का समीकरण, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है एक रेखा युग्म को, तो बताइए लैम्डा का मान क्या होगा। भाई देख जी मैम क्या बोल रही हैं?
Sir ये किस ईयर का पेपर है? किस ईयर का पेपर है?
ये 2006 या 7 का चल रहा है पेपर शायद।
हाँ सर इसमें एक क्वेश्चन वो जो रेंज वाला था वो बहुत अच्छा क्वेश्चन था। वो फॉर्मूला तो मैंने कभी नहीं
ठीक है, बिल्कुल आएगा तो डिस्कस करेंगे मैम, बहुत अच्छा बताया आपने। चलिए फिलहाल देखते हैं इस क्वेश्चन को करने के लिए, तो इसमें लैम्डा का मान बताना है। तो मेरे ख्याल से इसमें तो कोई शॉर्ट ट्रिक लगती नहीं है, इसमें तो आपको वही पूरी मेथड इसमें लगानी पड़ती है लैम्डा का मान निकालने के लिए, है ना। <clears throat> क्वेश्चन नंबर टेन में इसमें जो आपका डेल्टा होता है जिसको डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, तो इसको अपन ने याद कर रखा है A B C H G F और H G F equal to zero. तो इसको ज़ीरो कर लीजिए और ज़ीरो करने के बाद आपका लैम्डा का मान आ जाएगा। ठीक है, तो इसको करने की कोई ज़रूरत तो नहीं है ना, आगे बढ़ते हैं।
नहीं सर।
ठीक है, <clears throat> तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ये आपके पास समीकरण दिया गया है, हम्म समीकरण है x square plus two root two x y plus two y square plus four x plus two root four root two y plus one equal to zero. ठीक, तो उनके बीच की दूरी आपको निकालनी है। जी हाँ, सरल रेखाओं के बीच की दूरी। तो सरल रेखाओं की सरल रेखा युग्म के बीच की जो दूरी हुआ करती है उसकी दूरी का फॉर्मूला लिख लीजिए। दूरी का फॉर्मूला होता है d equal to two under root g square minus A C upon A into A plus B. इसको रटना ही पड़ेगा, कोई चारा नहीं है, है ना। तो इसका फॉर्मूला लिखना पड़े, लिख लीजिए इसको two under root g square minus A C upon A A plus B. अब इस इक्वेशन को आप जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो स्टैंडर्ड फॉर्म में एक ऐसा दिखता है two degree equation, A x square plus B y square plus two h x y y plus two g x plus two f y plus c equal to zero. ये आपके पास में समीकरण है, A x square plus B y square plus two g x two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero. तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू वन दिखाई दे रही है, बी की वैल्यू यहाँ पे टू दिखाई दे रही है, टू एच बराबर हो गया टू रूट टू, तो एच बराबर कितना हो गया भैया यहाँ पे,
सर जो ये रूट लगा है ये सारे पे लगा हुआ है अंश और हर में।
क्या सर?
जो ये रूट लगा हुआ है ये अंश और हर दोनों पे है।
हाँ ये दोनों पे है सर, ऊपर से लेके नीचे तक पूरे में आएगा ये।
जी सर thank you.
Ji sir. और देखिए टू जी की वैल्यू टू है तो जी की वैल्यू यहाँ पे टू आ जाएगी और टू एफ की वैल्यू फोर रूट टू है तो एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू रूट टू और सी की वैल्यू है कितनी वन। तो पुट कर दीजिए डी का मान। चलिए आप लोग पुट करिए, जल्दी से बताइए क्या होगा मान। हम्म आया क्या?
Sir option C.
Option number C
Yes sir.
बिल्कुल सही है, option number C correct answer है, डी इक्वल टू टू आएगा। सभी का आ गया, किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बोलिए।
जी सर आ गया डी।
जी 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 बहुत बढ़िया। चलिए next question, question number twelve पे चलेंगे। यदि त्रिभुज की भुजाएँ इतनी दी गई हैं तो इसकी अंतःवृत्त की त्रिज्या बतानी है। देखिए जो आपको परिवृत्त वृत्त की त्रिज्या मैंने बताई थी कितनी, A B C upon four delta, ठीक है ना।
परिगत वृत्त की त्रिज्या और अंतर्वृत्त की त्रिज्या में कंफ्यूज मत हुआ करिए। परिगत वृत्त की त्रिज्या होती है A B C upon four delta, ठीक है ना, A B C upon four delta ये हुआ करती है। और जो अंतर्वृत्त की त्रिज्या होती है वो होती है डेल्टा बाई एस। यस, अंतर्वृत्त की त्रिज्या होती है डेल्टा बाई एस। आपने इसका पहला डेरिवेशन क्लास टेंथ में ही डिराइव कर लिया था। इसकी जो त्रिज्या होती है वो डेल्टा बाई एस हुआ करती है। चलिए तो करिए सॉल्व इसको। तो बताना है अपन को कि इसके अंतर्वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। अच्छा देखो, एक चीज़ बहुत विशेष बात है कि यहाँ पर ये जो अपने पास में जो त्रिभुज बन रहा है, जो इसके जो त्रिभुज है वो कैसा त्रिभुज है? वो त्रिभुज है अपने पास समकोण त्रिभुज, ठीक है ना। तो ये अपने पास में समकोण त्रिभुज है और समकोण त्रिभुज के अंदर वृत्त बन रहा है, समकोण त्रिभुज के अंदर वृत्त बन रहा है। तो आपको बतानी है कि इसकी त्रिज्या आर क्या होगी। चलिए फॉर्मूला लगाइए। फॉर्मूला के अलावा और कोई मेथड है क्या?
ये सर होता है लेकिन वो यहाँ वेरीफाई नहीं हो रहा है।
अच्छा होता है, परंतु यहाँ पे वेरीफाई नहीं हो रहा है।
यस सर, होता है कि जब राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं और ऐसे सर्कल टच करते हुए जाते हैं तो जो दो छोटी भुजाएँ होती है उनका सम और बड़ी भुजा को माइनस करते हैं डिवाइडेड बाई टू, वो ये
हाँ सर, हेलो।
नहीं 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 मैम, वो तब होता है जब पेरीमीटर दी होती है।
आर होता है।
हेलो
R equal to A plus B minus C by two.
हाँ सर।
यस सर।
हाँ वो, हाँ सर कुछ कह रहे हैं।
सर मैं ये कह रहा हूँ कि ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है जो तेरह चौदह पंद्रह लिखा है।
ओहो हो, यस सर, मिस्टेक हो गई, ये नहीं है पाइथागोरियन ट्रिपलेट।
हाँ तभी वो फेल कर रहा है, अदरवाइज ये यहाँ पे वेरीफाई हो जाता।
हाँ सर, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। तो सर इसका हम लोग वो हीरोन्स फार्मूला से एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल लेंगे under root S S minus A S minus B S minus C से।
जी
ठीक है सर, तो इसका जो सेमी पेरीमीटर है वो इक्कीस आ जाएगा और इसका जो एरिया है वो हो जाएगा चौरासी, तो इक्कीस चौके चौरासी, चार आंसर आ जाएगा।
बिल्कुल। हम्म अच्छा ठीक है सर, इस, इसको इससे निकाल लेंगे अपन, S S minus C, S minus B, S minus C. अच्छा सर, अगर वो उसका कोई रिजल्ट याद है, यदि राइट एंगल ट्रायंगल में,
बिल्कुल सर, आप टच तो कराइए। हाँ ये बनाइए, गोलू बनाइए, इसकी रेडियस बनाइए सर, नीचे टच कराइए, आर करिए, ये इधर साइड वाला आर करिए, 90 डिग्री यहाँ सिंबल बनाइए, यहाँ इधर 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 90 सर, वो राइट एंगल ट्रायंगल का 90।
ये लीजिए सर जी,
अब सर देखिए वो आर है उधर ऊपर वाला, दूसरे 90 पे आर बनाइए, जो क्वाड्रिलेटरल अंदर ब- बना है ट्रायंगल के, हाँ ये आर।
हाँ वहाँ भी आर लिखिए सर।
लिखा है ना सर?
वो वो दूसरे वाले पे सर, एक साइड पे आर नहीं लिखे हैं, जो तीसरी ब्रांच है।
जी अच्छा अच्छा अच्छा,
वाली, हाँ। अब देखिए सर इसका तीन एंगल 90 डिग्री है, चौथा एंगल भी 90 डिग्री होगा क्वाड्रिलेटरल का।
बिल्कुल बिल्कुल होगा,
चारों एंगल 90 डिग्री, चारों एंगल 90 डिग्री है, इसका मतलब ये रेक्टेंगल होगा और दो एडजेसेंट साइड इक्वल है तो ये स्क्वायर हो जाएगा।
बिल्कुल सही बात है सर, क्योंकि ये वाली side और ये वाली साइड इक्वल हो गई तो इसका मतलब स्क्वायर हो गया ये।
तो ये नीचे भी दोनों are हाँ तो ये चारों साइड इसकी आर आर लिख दीजिए सर।
हम्म
अब सर आप ये ये जो नीचे का जो बेस है इसको आप स्मॉल ए मानिए पूरी साइड को,
बिल्कुल सही, इसको स्मॉल ए मानेंगे तो ये बन जाएगा ए माइनस आर,
परपेंडिकुलर को, हाँ बिल्कुल सर, उधर भी ए माइनस are हो जाएगा।
ये ए माइनस आर है, और यहाँ से ये वाली साइड अगर अपने पास सी दी हुई है
सी, इसको सी मानिए सर, ये हाइपोटेनियस को सी मानिए।
और ये बन जाएगा बी माइनस आर, और ये ए माइनस आर है तो ये ए माइनस आर बन जाएगा और ये भी बन जाएगा बी माइनस आर, और टोटल साइड सी है तो A minus R plus B minus R equal to कितना, सी।
हाँ ए इक्वल टू सी हो जाएगा।
तो अपने पास में A plus B minus two R equal to C, ठीक है सर।
तो R is equal to A plus B minus C by हाँ सर
तो A plus B minus C equal to two R, तो R equal to A plus B minus C by two.
To are. ये उस केस में जब ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट को फॉलो,
हाँ यस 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 यस, बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यही तो फार्मूला मैं बोल रही थी।
मैंने लिखा भी था राइट एंगल ट्रायंगल के लिए, बट वो गलत मैंने ओवर कॉन्फिडेंस में देख लिया। ये पाइथागोरस है ही नहीं है, पाइथागोरस थ्योरम इसमें लगेगी नहीं, तो इसमें हमको पूरा पूरा करके लेके जाना पड़ेगा। और अगर पाइथागोरस की सिचुएशन होगी तो A plus B minus C by two लग जाएगा।
इसमें भी ध्यान देना सर कि सी इसका हाइपोटेनियस है।
यस सर। और सर इसको एक और तरीके से भी कर सकते हैं,
ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिए।
हाँ सर, कोई मैम बता रहे हैं किसी और तरीके से कर सकते हैं
हाँ बताइए मैम प्लीज़,
वो टेंजेंट की तरह से भी कर सकते हैं।
क्या कहें मैम?
जैसे आपने ए फिर आर माइनस ए ऐसे करवाया ना, तो इसको ऐसे टेंजेंट की तरह से भी कर सकते हैं कि एक पॉइंट से अगर सर्कल पे दो तर, दो इक्वल लाइन जा रही हो, टेंजेंट जा रहा है, तो वो दोनों इक्वल होते हैं, इस तरीके से भी कर सकते
वो बिल्कुल मैम, वो ऑलरेडी यूज हो चुका है। Length of tangent drawn from external point to the circle are equal, वो यूज हुआ
हाँ
हैं।
है इसमें।
यस सर, वही।
हाँ, तो वो चीज़ अपन ने यूज़ कर ली ना इसमें,
अच्छा ठीक है सर।
वो कंसेप्ट यूज़ हो तो गया सूरज सर, है ना?
बिल्कुल सर, उसी कॉन्सेप्ट से तो ये आया है।
यस यस
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए तो एक बार इसको फॉर्मूले को नोट कर लीजिए, सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला है।
फॉर्मूला लिख लीजिए, in a right triangle A B C, लिखिए मैं लिखवा देता हूं, in right triangle A B C sides are small a small b small c and side opposite to to right angle is c, then in radius small r equal to a plus b minus c by 2।
sir क्या वही?
देखिए यहाँ मैंने एक इंपॉर्टेंट बात आपको बोली है, side opposite to right angle is c, जो साइड राइट एंगल के सामने की रहेगी वही निगेटिव में जाएगी। एक चीज का ध्यान रखिएगा, जो साइड राइट एंगल के सामने रहेगी वही निगेटिव में जाएगी, ठीक है। और रही बात ऊपर वाले क्वेश्चन को करने की, तो इसका आंसर आएगा R small R equal to delta by S. तो इसका हेरोन्स फॉर्मूला से एरिया निकालिए और डिवाइड कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ें इसमें
जी सर।
जी, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि ये किसके लिए एक रेखा युग्म को प्रदर्शित करेगा। देखिए ऐसा क्वेश्चन अभी आया था और इसी पेपर में इसी कंसेप्ट पर दूसरा क्वेश्चन फिर से आ गया, क्या बात है, ऐसा भी होता है, एक ही पेपर में सेम कंसेप्ट पर दो क्वेश्चन। के के किस मान के लिए समीकरण four x square plus eight x y minus k y square minus nine equal to zero, मतलब आपको ए दिया है इस क्वेश्चन में, आपको यहाँ पे ए इक्वल टू फोर दिया है, टू एच इक्वल टू एट यानी h equal to four, b equal to k, okay, g zero है, एफ जीरो है और सी की वैल्यू माइनस नाइन है। तो बताइए के की किस वैल्यू के लिए, के अच्छा बी की जगह के है, के की किस वैल्यू के लिए ये रेखा युग्म को प्रदर्शित करेगा। तो वही डेल्टा इक्वल टू जीरो लगा के कंडीशन बताइए के कितना आ रहा है, बोलिए दोस्तों, हल कीजिए, के का मान बताइए।
Any answer? चलिए मैं बता देता हूं, के का मान इसमें आएगा चार, ठीक है, के का मान इसमें आएगा चार। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
यस सर, फोर आया।
जी अगला क्वेश्चन है, रेखाएं टू एक्स स्क्वायर, मतलब इससे निरूपित दो रेखाएं जो आपके सामने इक्वेशन आ रहा है, okay, two x square minus five x y plus two y square minus three x plus three y plus one equal to zero से दो निरूपित रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु आपको निकालना है। तो वही कंडीशन है आपके पास कि आपके पास जो इक्वेशन होता है a x square plus b y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c equal to zero द्वारा निरूपित, ओके, द्वारा निरूपित रेखाओं के प्रतिच्छेद बिंदु। तो दो तरीके हैं, या तो आप दोनों रेखाओं को हल कीजिए और पता लगाइए, दूसरा तीनों ऑप्शन को पुट कर लीजिए, पुट करके पता लगाइए कौन सेटिस्फाई कर रहा है। यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं, एक तरीका वो भी है, और अदरवाइज आपको सीधे फॉर्मूला याद करना है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का, तो डायरेक्टली फॉर्मूला याद कीजिए पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का, F square minus B C, okay, और इसी का साथ ही यहाँ पे आएगा कितना, जी स्क्वायर माइनस ए सी, यहाँ पे आता है H square minus A B, और यहाँ पे भी आएगा H square minus A B. सब कुछ रूट के अंदर है, फॉर्मूला लिख लीजिए, क्या है ये, प्रतिच्छेदन बिंदु।
सर एक लाइन से दो लाइन कैसे निकालते हैं वो भी बता दीजिए।
जी मैम, तो जैसे आपके पास a x square plus b y square plus two h x plus two g x plus two f plus c द्वारा निरूपित रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु, कैसे याद करते हैं इसको? देखिए नीचे तो दोनों में रहता है क्या, H square minus A B, और पहले वाले में आता है F square minus B C, और दूसरे वाले में भी नीचे में क्या आता है H square minus A B, और एफ के बाद यहाँ पे क्या आता है जी, क्योंकि एफ का साथ ही जी होता है, और यहाँ पे आ जाता है जी स्क्वायर माइनस ए सी। तो मतलब सी जो रहेगा दोनों में ही रहेगा कांस्टेंट, एक बार बी आता है एक बार ए आ जाता है। हाँ मैडम, आपने कहा कि दोनों रेखाओं को कैसे निकालते हैं अलग-अलग करके, तो इसको अगर सरल समीकरण है, ऐसा समझिए आपके पास दो समीकरण आपके पास में है। पहला समीकरण है A x plus B Y plus C equal to zero, और दूसरा समीकरण है, दूसरा समीकरण है A two X plus B two Y plus C two equal to zero. दोनों को गुणा करके मैम रेखा आपके पास बन जाएगी, ठीक ना, दोनों को गुणा करके आपके पास रेखा बन जाएगी। तो ऑब्जर्वेशन से बस ये होता है कि अगर आपके पास ऑप्शंस दिए गए हों तो दो दोनों को मर्ज करके मिला करके आप देख लीजिए कि कौन सी रेखा बन जाएगी, उसी से पता चल जाएगा।
सर मैंने एक, एक क्वेश्चन दिया हुआ था ऐसे कि उसमें निरूपित रेखा दो होंगी उनमें से एक का एक क्वेश्चन दिया था कि एक मतलब चार ऑप्शन दिए हुए थे उसमें से पूछा था कि इसमें से एक को का इक्वेशन बताइए और दूसरे का इक्वेशन
अच्छा, एक रेखा दी हुई थी और दूसरी रेखा का इक्वेशन पता लगाना था।
नहीं ये ऐसे A x square plus two H x Y plus ऐसे करके एक लाइन दी हुई थी और उससे बोला था कि से निरूपित दो रेखा दो रेखाएँ हैं जिनमें से एक रेखा का समीकरण बताइए इनमें से कौन सा होगा।
हम्म,
चार ऑप्शन दिए थे बस। तो सर एग्जाम में अगर लाइन करके करके दो
मतलब आपका यही कहना है ना कि जैसे आपके पास मान लीजिए कोई समीकरण दिया गया है, आपके पास कोई आपके पास पहले से रेखा एक इक्वेशन आपके पास दे दिया, suppose A x square plus two H x Y plus C equal to. देखिए मैम इसमें तो बहुत आसान है क्योंकि ये डबल डिग्री वाला है, इसमें तो बड़े आराम से पता चल जाता है, क्योंकि जैसे आपके पास कोई इक्वेशन है three x square plus five x Y plus कोई भी nine y square equal to zero, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि मैम डायरेक्टली इसमें समझ में आ जाता है कि इन दोनों का गुणा करने पर और इसका योग करने पर ये आना चाहिए। बोले हाँ
यस सर।
हाँ, तो इसमें तो आप बना लोगे दो इक्वेशन, बट यदि आपके पास बड़ी वाली इक्वेशन है जिसमें टू जी एक्स और टू एफ वाई भी आ रहा है मैडम, उसमें प्रॉब्लम होगी, उसमें कोई ना कोई फिर हिंट आपको दी होगी। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर कोई क्वेश्चन आपको ऐसा टकराया हो तो आप उसको ग्रुप में भेजिएगा, तो मैं उसको सॉल्व करके या उसका कोई मेथड निकाल के आपको बता दूँगा।
हेलो सर।
जी
Okay sir.
हाँ सर, ये कह रहे हैं, ये इक्वेशन दिखाइए
जी सर, इनका ये तो छोटा वाला है, ये कह रही कोई बड़ा इक्वेशन जैसे मान लीजिए,
वो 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 जो जो इक्वेशन था सर, क्वेश्चन वही दिखा।
दिखाइए सर, मैं बता रहा हूँ एक लॉजिक।
हाँ ये वाला,
हाँ सर, इसमें सर जैसे two x square plus two y square है ना सर, इसी इतने को मैं सेट करता हूँ, जैसे two x plus y, two x का गुणा एक्स में होगा तब टू एक्स स्क्वायर बनेगा,
हाँ सर जी
और थ्री एक्स का गुणा वो टू वाई का गुणा वाई में होगा तब बनेगा वो टू वाई स्क्वायर।
जी
तो एक इक्वेशन लिख लीजिए two x plus y plus lambda one, और दूसरी कर लीजिए x plus two y plus lambda two.
हम्म हम्म
ये ऐसे दो इक्वेशन के प्रोडक्ट से इक्वेशन बनी है, तो इन दोनों के प्रोडक्ट को इसी इक्वेशन से कंपेयर कर लीजिए।
बड़ा मुश्किल हो जाएगा सर।
नहीं सर हो जाएगा सर, आप लिखिए तो सही,
नहीं सर, हाँ बहुत अच्छा बताया।
लिखिए सर।
चलिए बताइए सर क्या लिखा जाए इसको sir?
Two x plus y plus lambda one,
चलिए ये है two x plus y plus lambda one,
और दूसरे ब्रैकेट में लिखिए x plus two y plus lambda two.
X plus two y plus lambda two equal to, इससे कंपेयर करेंगे अपन, है ना
हाँ, is equal to, is equal to पूरी इक्वेशन लिख दीजिए जो गिवन है।
जी, है two x square plus two y square minus five x y minus three x और कितना है plus three y plus one. ठीक है सर,
हाँ हाँ सर, इसी का प्रोडक्ट करके कंपेयर कर लीजिए।
इसको आप कम, इसको आप मल्टीप्लाई कर दें, खोल दें
हाँ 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 सर, हाँ हाँ, लेमडा वन lambda two का वैल्यू आ जाएगा।
तो two x square plus two x square plus four x y plus two lambda two x plus x y, y का खोल रहे हैं, plus two y square plus lambda two y plus lambda one x plus two lambda one y plus lambda one lambda two. ठीक है सर, अब यहाँ से ये पक्का आ गया कि लैम्डा वन लैम्डा टू की वैल्यू, इनको तो उड़ा दो सर, कोई काम के नहीं है ये,
हाँ हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल सर, ये two x square two y square काट दीजिए, जितने भी घटे हैं ना सर घटा
काट दीजिए। अब यहाँ से लैम्डा वन लैम्डा टू की वैल्यू तो वन आ गई सर,
सारे के सारे जो कोफिशिएंट है ना सर, एक्स का कोफिशिएंट, वाई का कोफिशिएंट, एक्स वाई का कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म को इक्वेट कर लीजिए तो फटाफट आपकी वैल्यू आ जाएगी, दोनों इक्वेशन आ गई आपकी।
कंपेयर करें, ठीक है। चलिए चार एक्स वाई प्लस एक एक्स वाई हो गया सर पाँच x y plus two lambda two x plus lambda one x, तो एक्स कॉमन ले लिया तो यहाँ पे आएगा two lambda two plus lambda one into x, और वाई कॉमन ले लिया तो कितना आएगा lambda two plus two lambda one y plus lambda one lambda two equal to, यहाँ पे बचा है माइनस फाइव एक्स वाई यार माइनस फाइव बच रहा सर,
हाँ सर।
माइनस फाइव बच रहा है यहाँ पे, यहाँ पे प्लस फाइव, मतलब एक्स वाई के लिए भी कोई पंगा हो रहा सर। और एक्स वाई का टर्म अकेला कुछ बचा है क्या lambda two lambda X Y के साथ में? नहीं बचा सर। सर एक टर्म एक्स वाई की भी लेके चलनी पड़ेगी अपन को इक्वेशन में।
सर वो इक्वेशन में सर वो माइनस फाइव एक्स वाई उधर था ना सर,
हाँ सर, तो देखिए ना यहाँ पे प्लस फाइव एक्स वाई बचा ना,
उधर। हाँ।
तो वो गलत हो गया एक तरीके से।
तो उसको मेंटेन करने के लिए सर अगर हम जो टू एक्स प्लस वाई किए हैं
हम्म,
इसी को तो माइनस दोनों पे लगा दे तो वो शायद बैलेंस हो जाएगा। देखिए आप, वो माइनस फाइव एक्स वाई आ जाएगा। अगर वही माइनस लगा दे, माइनस वाई वाई की जगह पे, एक में माइनस वाई एक में माइनस टू वाई,
एक में माइनस वाई एक में माइनस टू वाई,
हाँ हाँ वही निगेटिव चेंज कर दे तो उनका प्रोडक्ट हर जगह बदल जाएगा, बाकी वो minus five x Y cancel out हो जाएगा।
तो मतलब दोनों जगह माइनस वाई ले लें, है ना
हाँ हाँ।
सर। अगर इसको भी माइनस लेंगे और इसको भी माइनस लेंगे
हाँ।
तो देखिए सर वो फाइव एक्स वाई नहीं बनेगा सर, ये बनेगा minus four, minus four plus four हो जाएगा सर, वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा
हम्म।
और x into y minus x y हो जाएगा, मतलब सब्ट्रैक्ट होकर के थ्री पे आ जाएगा।
सर मैं ये कह रहा हूँ टू एक्स, ये two x minus Y plus lambda one और x, x minus two Y plus lambda two.
हाँ देखिए आप, देखिए देखिए मैं कर देता हूँ, two x minus y plus lambda one और यहाँ पर एक्स माइनस टू वाई।
हाँ। हाँ।
देखिए सर अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो टू एक्स का मल्टीप्लाई टू वाई के साथ करेंगे और माइनस वाई का एक्स के साथ करेंगे, हाँ आ जाएगा सर।
तो माइनस फोर एक्स वाई माइनस, हाँ कट जाएगा सर, अब हो जाएगा सर देखिए।
तो अब इसको फिर से करें, मतलब है ना, फिर से कर लेते हैं इसको।
हम्म, यही, यही इसका ज- वो टेक्निक है सर, खटाक से जिससे मिल जाएगा।
जी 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 चलिए ठीक है, तो फिर इसको बाद में करेंगे अपन लोग।
हाँ सर। हाँ हाँ।
हाँ समझ में आ गया सर कि इस तरीके से निकालेंगे। सर ऐसे ट्यूटोरियल वाले सर आप भी रोज आया करिए।
क्या कह रहे हैं मैम?
कह रहे थे ये सर बता रहे हैं एस एस ट्यूटोरियल इनका नाम है, ये भी रोज आया करें क्लास में।
हाँ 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 अपने ये सर जी, सूरज सर। चलिए ठीक है, ठीक है सर, आगे बढ़े मैडम, इसको छोड़ दें अब।
ये सर समझ में आ गया ना कैसे करना है बस इतना ही था।
जी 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 जी। चलिए, तो मेन चीज अपन को इसका प्रतिच्छेदन बिंदु निकालना था, तो बता दीजिए एक बार फॉर्मूला क्या होता है प्रतिच्छेदन बिंदु का। प्रतिच्छेदन बिंदु का फॉर्मूला होता है अंडर रूट, यहाँ पे होता है एफ स्क्वायर, यहाँ पे होता है माइनस बी सी, यहाँ पे H square minus A B, और दूसरा G square minus A C upon H square minus A B. अच्छा, दूसरा तरीका ये है कि जो प्रतिच्छेदन बिंदु होगा वो रेखा को संतुष्ट करेगा, तो ये बिंदु, ये बिंदु, ये बिंदु आप रख करके निकाल दीजिए, प्रतिच्छेदन बिंदु जो होगा संतुष्ट करेगा। और अगर दो बिंदु आ गए तो फिर मुकाबला टाई हो जाएगा, फिर आपको ये पुट करना पड़ेगा।
प्रतिच्छेदन बिंदु सर पूछेगा ना सर, तो जो अभी आप लॉजिक बताए ये ज्यादा सटीक है।
हम्म
पुट करो, आंसर लो, आगे बढ़ो। ये ये किसी को याद भी नहीं रहेगा एग्जाम टाइम में, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन।
जी सर, जी सर, बहुत कठिन फार्मूला है।
उस समय सर प्रतिच्छेदन बिंदु का इसमें दो पॉइंट इसको सेटिस्फाई ही नहीं कर पाएँगे, कोई एक ही पॉइंट सेटिस्फाई करेगा पूरी की पूरी लाइन के प्रोडक्ट को।
हम्म हम्म हम्म
और या तो फिर ऊपर वाला जो तरीका है सर, जो दोनों लाइन का इक्वेशन निकालने वाला,
हम्म।
उससे बाकी ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये उस समय शायद हमें लग रहा है केमिस्ट्री फार्मूले जैसे काम करेगा, याद नहीं रह पाएगा इतना।
<laughs> चलिए सर।
ये स्ट्रेट लाइन की सर आप बहुत मतलब बारीक बारीक मतलब पॉइंट को आज पढ़ा रहे हैं, इतना इंटर लेवल में होता नहीं है जो अब आप बता रहे हैं अब।
जी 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 सर,
हाँ, ये सब फाउंडेशन लेवल की हैं।
जी सर।
हाँ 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 सर।
चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो ये भी फार्मूला बेस्ड सवाल हो गया है। अगला सवाल है भाई, देखिए बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला है और आपसे बोला गया है औसत निकालना है। औसत का मतलब होता है मीन, और आँख मूंद करके मीन का फार्मूला होता है एन पी, ओके, और इसका जो वेरिएंस होता है वो होता है एन पी क्यू। तो लिख लीजिए मीन होता है एन पी और वेरिएंस होता है एन पी क्यू। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलहवां क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सोलहवां देखिए। चलिए सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि 12 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से उत्तर दिशा की ओर जाने वाले जहाज को 10 किलोमीटर पूर्व में एक जहाज दिखाई देता है जो 16 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से पश्चिम की ओर जा रहा है। कुछ समय के पश्चात वे एक दूसरे से एक न्यूनतम दूरी पर हुआ करते हैं, तो आपको बताना है कि उसकी दूरी क्या होगी। अरे भाई साहब, बड़ा ही खतरनाक क्वेश्चन दिया है तो। चलिए पूरी फिजिक्स लग जाएगी इसमें। तो सबसे पहले आप दिशाओं का ज्ञान आपको होना चाहिए फिजिक्स में। लीजिए भाई अपन दिशा बोध करा लेते हैं। ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट।
हाँ सर जी। हाँ हाँ सर।
हाँ जी सर,
वेग दे दिया जाता है सर, वो स्पीड टाइम डिस्टेंस वाले से नहीं होता फिर।
कैसा वेग दे दिया जाता है तो हाँ हाँ सही बात है सर, सदिश का रूप लगता है, आप ये कहना चाह रहे हैं।
अब अब वो वो स्पीड टाइम डिस्टेंस वाला सवाल नहीं रहा ये आपने
नहीं रह गया, नहीं रह गया इसमें, आप फिजिक्स फिजिक्स हो गई पूरी सर।
सर ठीक है, अब हमारे ठीक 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 सर।
चलिए सर देखते हैं, कोशिश करते हैं, जितना बनेगा अच्छी बात है। 12 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से एक जहाज उत्तर दिशा की ओर जाने वाले एक जहाज को 10 किलोमीटर पूर्व में एक जहाज दिखाई देता है। चलिए जी, 12 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से उत्तर दिशा की ओर जाने वाले एक जहाज को, तो एक जहाज है ये जो है 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर की ओर जा रहा है, ठीक है, और 10 किलोमीटर पूर्व में एक जहाज यहाँ पर इसको दिखाई देता। तो मान लीजिए कहीं पर यहाँ पर ये है, तो इसको 10 किलोमीटर उत्तर में यहाँ पर कोई जहाज दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी 10 किलोमीटर मान लीजिए आप, इधर तक की दूरी जो है वो कितनी है, 10 किलोमीटर। बहुत बढ़िया, तो ये दूरी 10 किलोमीटर है, जो कि 16 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से पश्चिम की ओर जा रहा है। तो ये यहाँ पे इसको कहाँ दिखाई देता है, पूर्व में, और पूर्व से लेकर के ये कहाँ जा रहा है, पश्चिम की ओर, ठीक है ना। पश्चिम की ओर जाने की इसकी रफ्तार कितनी दी गई है, इसकी जो रफ्तार दी गई है वो है 16 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दी गई है। कुछ समय पश्चात वे एक दूसरे से न्यूनतम दूरी पर होते हैं। चलिए भाई, तो ये जहाज यहाँ से यहाँ बढ़ रहा था, बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा, मान लूँगा मैं टी समय तक ये यहाँ पहुँच गया, और ये भी चलता रहेगा चलता रहेगा, और टी समय तक ये यहाँ पहुँच गया। तो 12 किलोमीटर प्रति प्रति घंटे की रफ्तार से मान लीजिए ये टी घंटे चला है, तो यहाँ तक इसकी चली गई दूरी कितनी हो गई, 12 टी। और 16 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये यहाँ टी से टी घंटे तक यहाँ चला है, तो यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई इसकी, 16 टी, 16 टी। और परंतु यहाँ तक की टोटल दूरी 10 थी जब इसके नज़र में आया था, तो ये जो बची हुई दूरी हो गई इसकी, जो इसको बची हुई दूरी आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है ना, जो इसकी बची हुई दूरी है ये यहाँ तक की, ये कितनी बचेगी, 10 माइनस सोलह टी, तो ये दूरी बचेगी 10 माइनस सोलह टी। अब कह रहा है इसके बीच की न्यूनतम दूरी भाई साहब ये होगी, न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी कह रहा है कितनी होगी। तो भैया पूरा का पूरा पद समय पे है, तो पहले समय निकलेगा कि न्यूनतम समय कब होगा, उसके बाद न्यूनतम दूरी कब होगी। तो देखिए पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी, पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी न्यूनतम दूरी के लिए। इसका नाम आप कुछ भी मान लो, इसका नाम आप पी क्यू मान लो, पी क्यू, ठीक है ना। तो पाइथागोरस थ्योरम मैं लगाता हूँ पहले, फिर आगे बात करते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम से पी क्यू का square equal to sixteen, ten minus sixteen T का स्क्वायर और प्लस कितना, बारह टी का स्क्वायर, ये लो जी, प्लस बारह टी का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी है, वो भी किसके पदों में, समय के पदों में, और कह रहा है कि बीच की न्यूनतम, बीच की दूरी क्या होगी, न्यूनतम दूरी की बात हो रही है। तो इसको अपन क्या कर देते हैं, इसको अपन डिफरेंशिएट कर देते हैं। पी क्यू स्क्वायर को अपन, चलिए रूट ना लीजिए क्योंकि इसको एक नया वेरिएबल मान लीजिए जेड, तो जेड बराबर हो गया दस माइनस सिक्सटीन टी स्क्वायर और प्लस ट्वेल्व टी स्क्वायर, ठीक है ना। तो जेड को डिफरेंशिएट करिए d z by d t, t के पदों में डिफरेंशिएट करिए तो two ten minus sixteen T और फिर इसका आएगा माइनस सिक्सटीन और इसका कितना हो जाएगा प्लस बारह टी के स्क्वायर का हो जाएगा चौदह टी, ठीक है। तो इसका हो गया अपने पास में कितना, चौदह, बारह दूनी चौबीस टी, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो दो गुणे सोलह माइनस का बत्तीस, माइनस बत्तीस गुणे दस हो गया माइनस तीन सौ बीस, ओके भाई, और माइनस माइनस बत्तीस गुणे सोलह ल्यो तो दो सौ छप्पन, कितना सारा आ गया भाई ये तो, दो गुणे माइनस सोलह माइनस बत्तीस और माइनस सोलह, तो सोलह गुणे सोलह कितना होता है, दो सौ छप्पन ही होता है, और दो सौ छप्पन का डबल हो जाएगा गुणे दो, छः दो बारह, दो पंचे दस और एक पाँच सौ बारह, तो प्लस का पाँच सौ बारह, हम्म प्लस का पाँच सौ बारह टी, ठीक है, और ये कितना हो गया प्लस का चौबीस T, T equal to zero. तो यहाँ से हल कीजिए, हल कीजिए और टी का मान ज्ञात कीजिए। तो 512 और 24, अब इसको d z by d t आया अपना, कुछ गलती तो नहीं हुई ना, सोलह दो गुणे दस, सोलह दो बत्तीस माइनस का, ठीक है, सब कुछ ठीक चल रहा है। चलिए तो देखिए 512 और 24, चार और दो छः और दो और एक तीन और पाँच सौ छत्तीस टी माइनस तीन सौ बीस। अधिकतम और न्यूनतम के लिए d z by d t zero, यानी कि पाँच सौ छत्तीस टी बराबर तीन सौ बीस, तो टी बराबर तीन सौ बीस बटे पाँच सौ छत्तीस। लो ये तो बहुत बुरा फंस गया। हम्म। ओ ये हुई है मिस्टेक यार, मैंने बारह टी का स्क्वायर कर दिया, ये बारह टी का होल स्क्वायर है, यहाँ से गलती हो गई।
चलिए तो दस माइनस सिक्सटीन टी स्क्वायर और plus twelve t square equal to zero, इसको ज़ीरो बाद में करेंगे, पहले इसको एडजस्ट कर लें। तो z equal to, यदि यहाँ से मैं टू कॉमन ले लूँ तो बाहर निकलेगा और यहाँ पे आएगा फाइव माइनस दो आठ सोलह एट टी का होल स्क्वायर और प्लस ट्वेल्व का कितना हो जाएगा one forty four t square. हाँ ये मिस्टेक हो गई थी। अब चलिए अपन करते हैं D Z by D T कर दीजिए। D Z by D T तो फोर इंटू टू और ये कितना हो जाएगा फाइव माइनस एट टी और फिर इसका करोगे तो माइनस का एट और एक सौ चवालीस का कितना हो जाएगा दो सौ अट्ठासी टी। चलो अब इसको सॉल्व करो, चार गुणे दो आठ, आठ और आठ कितना हो गया चौंसठ, वो भी माइनस का, माइनस का चौंसठ, फाइव माइनस एट टी, हम्म, और प्लस का टू एट्टी एट टी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं तो चौंसठ गुणे पाँच, पाँच गुणे चार, पाँच चौके बीस, ठीक है, और दो कैरी आ गई, पाँच छः तीस और दो बत्तीस, माइनस का तीन सौ बीस, हम्म, चार दो आठ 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 चौंसठ, ठीक है, और ये माइनस का कितना हो जाएगा आठ गुणे आठ गुणे आठ पाँच सौ बारह, माइनस माइनस प्लस पाँच सौ बारह टी और प्लस दो सौ अट्ठासी टी, माइनस तीन सौ बीस, पाँच सौ बारह और दो सौ अट्ठासी, बीस पंच के तीस और दो बत्तीस, पाँच सौ बारह और दो सौ अट्ठासी ऐड हो रहे हैं, ऐड करिए, आठ और दो दस, कैरी आई एक, आठ एक नौ, एक दस, पाँच दो सात और एक आठ, आठ सौ टी। अभी भी कहीं गलती हो रही है, आप लोग प्लीज़ ध्यान बताइए कहाँ पे गलती हो रही है,
सर आंसर नहीं आ रहा है इससे।
रुक जाइए चेक करते हैं, अभी तो अपन ने आंसर निकाले ही नहीं है। तो 800 टी माइनस तीन सौ बीस ये अपने पास आ गया D Z by D T, और D Z by D T समय कह रहा है कि बताइए सबसे कम दूरी पर है और यही हमारी दूरी है, तो न्यूनतम होने के लिए क्या करेंगे, प्रथम डेरिवेटिव को जीरो करते हैं, तो माइनस तीन सौ बीस टी माइनस तीन सौ बीस और कितना है प्लस का आठ सौ, T equal to zero, तो 800 टी इक्वल टू 320, तो टी इक्वल टू 320 डिवाइडेड बाई कितना, 800। और ये सब समय काय में आ रहा है, आवर्स में। अब रुक जाओ थोड़ा सा क्वेश्चन में देखो क्या है, किसमें है, किलोमीटर में सब कुछ दिया गया है, ठीक। ये समय अपने पास आ चुका है आवर में, अच्छी बात है। इसको सॉल्व कर दीजिए। 8 से काटता हूँ तो 8 से 100 बार, ओके रुक जाओ, पहले 320 बटे 800, तो दो जीरो तो जो पहले उड़ा दो, तो ऊपर है 32 और नीचे है 80, तो 8 से 4 बार 32 और 8 से 10 बार 80, 2 से 2 बार, 2 से 5 बार, मतलब समय t equal to two upon five hour पे सबसे मिनिमम डिस्टेंस पे होंगे। T equal to two upon five hour पे सबसे मिनिमम डिस्टेंस होगी। और इनकी जो मिनिमम डिस्टेंस आ रही थी वो ये आ रही थी, जो डिस्टेंस अपन को निकालनी थी वो इससे निकलेगी। तो इसको चलो लेके चलते हैं, फिर वहाँ पे निकालते हैं। चलिए t equal to two upon five put करना है, तो t equal to two by five यहाँ पे अब डाल दीजिए, तो P Q square equal to sixteen, sorry ten minus sixteen into two by five का square plus twelve into two by five का स्क्वायर। हम्म, तो इसको सॉल्व करते हैं, तो दस माइनस सोलह बत्तीस बटे पाँच, दस माइनस बत्तीस बटे पाँच का होल स्क्वायर और बारह गुणे चार कितना हो जाएगा, अड़तालीस बटे पच्चीस ये हो गया। तो दस माइनस बत्तीस बटे पाँच, तो ये हो गया पचास माइनस बत्तीस, पचास माइनस बत्तीस मतलब अठारह, पचास माइनस बत्तीस मतलब अठारह बटे पाँच का होल स्क्वायर और प्लस अड़तालीस बटे पच्चीस, अठारह का स्क्वायर कितना होता है तीन सौ चौबीस, ठीक तीन सौ चौबीस और प्लस कितना अड़तालीस बटे पच्चीस, रुक जाओ, पाँच दो पचास, दस माइनस सोलह गुणे दो बत्तीस, सोलह टी टू बाई फाइव का होल स्क्वायर, पचास माइनस बत्तीस यानी कि अठारह बटे पाँच का होल स्क्वायर और अड़तालीस, तीन सौ चौबीस और अड़तालीस जोड़िए,
तीन सौ बहत्तर।
तीन सौ बहत्तर, चार दो छः एक सात, तीन सौ बहत्तर,
सर करके देखिए ऐसे आंसर नहीं आ रहा।
दस माइनस सोलह गुणे दो बत्तीस बटे पाँच और बारह गुणे दो बटे पाँच। ओए, ये बार बार गलती में बारह टी स्क्वायर का ब्रैकेट गायब कर देता हूँ जिससे गलती हो जाती है। बारह टी का होल स्क्वायर है वहाँ पे, मैं बार बार बारह टी स्क्वायर लिख देता हूँ। इस बार भी वही गलती हुई जो पिछले बार बारह टी स्क्वायर लिख दिया था जबकि बारह टी का होल स्क्वायर है। चलिए अब सही आएगा शायद। तो दस माइनस सोलह, दस माइनस सोलह इंटू दो बटे पाँच और प्लस बारह गुणे दो बटे पाँच का होल स्क्वायर। तो पाँच गुणे दस पचास, पचास माइनस सोलह दो बत्तीस यानी अठारह बटे पाँच का होल स्क्वायर और बारह गुणे दो यानी कि चौबीस बटे पाँच का होल स्क्वायर। तो अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस बटे पच्चीस और चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर बटे पच्चीस, तीन सौ चौबीस और पाँच सौ छिहत्तर, छः और चार दस, कैरी है एक, सात दो नौ एक दस, पाँच तीन आठ एक नौ, तो नौ सौ बटे कितना पच्चीस, पच्चीस चौके सौ यानी कि आ गया छत्तीस, मतलब पी क्यू का square equal to thirty six है, तो पी क्यू इक्वल टू कितना होगा अंडर रूट थर्टी सिक्स बोले तो छः किलोमीटर।
ट्वेंटी फोर
तो आंसर है छः किलोमीटर, सिक्स किलोमीटर न्यूनतम दूरी होगी। ऑप्शन में चेक करते हैं, यस सिक्स किलोमीटर न्यूनतम दूरी है। तो यहाँ पर यह है सीख मिल रही है कि ब्रैकेट का ध्यान रखना है, बारह टी स्क्वायर जैसे यहाँ पे रख दिया था वो ना करें।
sir last वाला पॉइंट एक बार फिर से समझा दीजिएगा।
जी मैम कुछ कह रही हैं, जोर से बोलिए।
लास्ट वाला पॉइंट जो अभी आपने सॉल्व किया उसको फिर से समझा दीजिएगा।
हाँ देखिए जी हमने पी क्यू स्क्वायर हमने निकाल लिया, बोलिए क्लियर है?
Yes sir.
P Q square thirty six है, बट अपन के पास डिस्टेंस कितनी बनेगी डायग्राम के अकॉर्डिंग, पी क्यू बनेगी ना, पी क्यू स्क्वायर नहीं निकालना अपन को, पी क्यू बनेगी। क्लियर?
ओके सर ओके ठीक है ठीक है हो गया।
ओके चलिए डन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बहुत इजी सवाल है कि यदि दो फोर्स हैं आपके पास में, ना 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 ना। चलिए, कह रहा है कि दो फोर्सेस आपके पास में हैं और उनका परिणामी का अधिकतम और न्यूनतम, तो आर मैक्स हम जानते हैं आर मैक्स कितना होता है, हमेशा ए प्लस बी होता है, और आर मिनिमम परिणामी का मिनिमम कितना होता है, ए माइनस बी। तो ए प्लस बी कितना दिया है, फोर्टी, और ए माइनस बी आपको कितना दिया गया है, ट्वेंटी।
ए माइनस बी होता है।
तो आपको दोनों बल अलग अलग निकालने हैं, तो सो सिंपल, कोई दिक्कत है ही नहीं इसमें।
सर ये ऑप्शन है।
एक बार जोड़ दीजिए तो two A equal to sixty हो गया, तो ए इक्वल टू थर्टी हो गया, और दूसरा कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, बी इक्वल टू टेन।
हाँ।
तो answer option number A, done. चलिए अगला सवाल है, यदि समीकरण यदि समीकरण x square minus two x plus four equal to zero के मूल अल्फा और बीटा हैं, तो अल्फा की पावर एन और बीटा की पावर एन निकालनी है। तो साफ जाहिर है भाई, अल्फा की पावर एन बीटा की पावर एन अपन नॉर्मल मेथड से तो निकाल सकते नहीं है, तो अपन को किसमें जाना पड़ेगा, क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा के पोलर फॉर्म डिजाइन करना पड़ेगा। तो अपने पास इक्वेशन है x square minus two x plus four equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस बी मतलब two plus minus under root b square चार square minus four into one, four into one into four, okay, upon कितना टू इंटू वन। तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया, टू प्लस माइनस चार में से सोलह गए, कितना हुआ माइनस का बारह अपॉन टू, तो बारह का कितना होता है टू रूट थ्री, चार तीन बारह, x equal to two plus minus two root three, वो भी निगेटिव का, अपॉन पे टू टू कैंसिल कर दिया अपन ने, तो कितना आ गया एक्स इक्वल टू आ गया अपने पास minus one plus i root three plus minus i root three, क्योंकि रूट थ्री का नेगेटिव अपन ने बाहर ले लिया है। ठीक, अब ये minus one plus i root three है, दो रूट्स हमारे पास आए हैं, एक आया है अल्फा ले लो minus one plus i root three और बीटा ले लो minus one minus i root three. अब हमको इसका एनथ रूट पता लगाना है, ठीक है ना। तो एनथ रूट पता लगाने के लिए मैं क्या करता हूँ, अल्फा इज इक्वल टू, मैंने यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई कर दिया,
सर ये माइनस कैसे आया? माइनस समझा दे एक बार।
क्या सर,
सर ये माइनस वन कैसे आया है? माइनस वन समझा दो, क्योंकि बी दो तो पॉजिटिव था ना।
अरे सर वो गलती से लिख दिया, माइनस वन नहीं है वहाँ पे, कुछ भी नहीं है, टू वन ज़ा टू ही है, नहीं आएगा, सॉरी सर। तो यहाँ पे आ गया one plus i root three, तो एक काम करते हैं अपन one plus i root three में टू का डिवाइड कर लेते हैं और beta equal to one minus i root three में टू का डिवाइड कर लेते हैं, तो alpha is equal to two, यहाँ पे भी टू रहेगा, है ना। So alpha is equal to two, चलिए इसको ब्रेक कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, देखिए one by two cos theta plus i sine theta, तो ये हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा कितने पे होता है कॉस में सिक्सटी डिग्री, तो cos of three pi by three एक minute, one by two plus i root three by two है, पाई बाई थ्री, ठीक है, साइन पाई बाई थ्री, तो cos pi by three plus i sine pi by three, ठीक है।
जी वो भी
और यहाँ पर कितना बनेगा, इसका कॉन्जुगेट ही निकलेगा, वो तो रूल होता है, तो टू यहाँ पर आ गया cos pi by three minus i sine pi by three, ठीक है जी। अब कह रहा है इसकी एन पावर कर दो, अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन, तो अल्फा की power n equal to two की power n cos of n pi by three plus i sine n pi by three, और बीटा की पावर एन मतलब टू की power n cos of n pi by three minus i sine n pi by three. कह रहा दोनों को जोड़ दीजिए, तो देखिए निगेटिव वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, दोनों को जोड़ने पर अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन, टू की पावर एन बाहर आ जाएगा और क्या हो जाएगा two times of cos n pi by three, मतलब बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, तो टू की power n plus one cos two pi by three. तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, टू की power n plus one cos two pi by n pi by three. देखिए कौन सा ऑप्शन है, A option, correct answer is A.
option number
Clear हुआ सभी को?
yes sir.
चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन।
सर क्वेश्चन नंबर उन्नीस तो कर लेंगे।
चलिए one plus alpha one minus alpha, तो minus b upon a minus c upon a, मतलब ए से a cancel, minus b by c, तो माइनस का बी थ्री अपॉन सेवन, तो आंसर हुआ minus three by seven, D option correct.
Minus three by seven.
बहुत ही सरल सवाल है ये, ये हो गया। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। कह रहा है क्वेश्चन, यदि समीकरण x cube plus two x square plus g x plus one का अल्फा एक मूल अल्फा है तो वन अपॉन अल्फा भी इस समीकरण का एक मूल होगा। ओके, तो क्यूबिक इक्वेशन है, एक मूल आपको अल्फा दिया गया है और एक मूल आपको वन अपॉन अल्फा दिया गया है, ठीक है। इसी का एक मूल अल्फा है और इसका एक मूल वन अपॉन अल्फा है, तो जी का मान क्या होगा बताइए जी, क्या करेंगे अगर एक मूल अल्फा दिया गया है और एक मूल इसका वन अपॉन अल्फा दिया गया है तो क्या कर सकते हैं?
Sir answer minus one होगा।
आंसर माइनस वन होगा। कारण देखिए कंडीशन ये दी गई है कि इसका एक मूल अल्फा है और एक मूल वन अपॉन अल्फा है, और बाकी क्वेश्चन में x cube plus two x square plus g x plus one दिया गया है। चलिए तो आगे बढ़ाते हैं। देखिए एक्स इक्वल टू एक मूल अल्फा है और एक मूल वन अपॉन अल्फा है, तो जो हमारे पास इक्वेशन दिया गया है x cube plus two x square plus g x plus one equal to zero, तो यदि मैं इसका एक रूट अल्फा ले लूँ तो alpha plus one upon alpha और प्लस तीसरा रूट अपन को पता नहीं, उसको बीटा मान लेता हूँ, तो कितना होता है माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस टू बाई वन।
Minus two
एक कंडीशन ये बन गई। दूसरी alpha into beta into gamma, तो alpha into one upon alpha into एक रूट और है बीटा इक्वल टू होता है कितना अपने पास में माइनस डी अपॉन ए, तो माइनस वन अपॉन वन। चलिए मिल गया कंडीशन अपन को, तो बीटा इक्वल टू कितना आ गया माइनस वन। तो अब हमारे पास कह रहा जी की वैल्यू क्या होगी।
minus one.
देखिए तो बीटा हमको मिल चुका है माइनस वन, जी की वैल्यू किसमें इन्वॉल्व होती है, ए बी सी में इन्वॉल्व होती है। तो जी की वैल्यू जो इन्वॉल्व होती है वो होती है alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to कितना होता है सी अपॉन ए। तो सी की जगह कौन बैठा है, जी बैठा है, ए की जगह वन बैठा है, तो बस यही चाहिए अपन को। तो अल्फा की value alpha into one upon alpha plus alpha beta की जगह वन अपॉन अल्फा था, बीटा कितना है one upon alpha into gamma,
gamma minus वन रखेंगे
Sir पहले वाले बीटा में माइनस वन होना।
gamma की वैल्यू माइनस वन है,
माइनस वन।
हम्म, और प्लस गामा इंटू अल्फा, मतलब ये जो अपन ने एक्चुअली ये गामा निकला अपना, जिसको अपन ने बीटा ट्रीट कर लिया, उसको गामा लिखना चाहिए अपन को, ठीक है ना। और plus gamma into alpha minus one और multiply by alpha equal to g. चलिए तो ये तो कैंसिल हो गया वन, और ये माइनस वन अपॉन अल्फा और माइनस का अल्फा इक्वल टू जी, तो जी की वैल्यू यहाँ पर आकर के फंस रही है अल्फा के टर्म्स में। और एक मिनट, एक मिनट, यहाँ से आ रहा है कंसेप्ट, वन माइनस कॉमनली ले जाए तो ये alpha plus one upon alpha है और alpha plus one upon alpha प्लस, एक मिनट यहाँ से आ जाएगा ना सर, देखिए alpha plus one upon alpha और प्लस गामा की वैल्यू माइनस टू आई है, तो यहाँ से ये जाएगा तो माइनस गामा हो जाएगा, और alpha plus one upon alpha की वैल्यू कितनी है माइनस टू और माइनस गामा यानी कि माइनस का वन, तो माइनस टू प्लस वन कितना हो गया माइनस का वन।
यहाँ पर माइनस टू रख दें सर।
तो अपने पास alpha plus one upon alpha equal to g आएगा, तो g equal to one minus minus one, answer आ रहा है टू। चेक करूँ मैं आंसर, ट्वेंटी का D, correct answer two, right. समझ में आया मैडम?
यस सर, मेरे से गलत हो गया।
बहुत मेहनत करनी पड़ी इसमें। क्लियर है सर आपको भी?
Sir thank you sir.
Yes sir, yes
Ji sir. Okay, question number twenty one देखते हैं। लो भाई, X square minus X plus one के मूल कितने होते हैं भाई? सबको ही जानता है, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर होते हैं, ठीक है ना। एक मूल होता है ओमेगा और एक मूल होता है ओमेगा स्क्वायर। तो कह रहा है इसके मूल हैं अल्फा बीटा, तो अल्फा की पावर 2016 मतलब ओमेगा की पावर 2016 और प्लस ओमेगा स्क्वायर की पावर 2016, ठीक है। अपने पास जो इक्वेशन होता है A cube minus B cube का, एक्स क्यूब माइनस वन का, X cube minus one equal to zero का जो इक्वेशन बनता है वो बनता है X minus one X square X square plus X, X square plus X plus one equal to zero. तो यहाँ माइनस वन प्लस माइनस, यदि इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे आप तो आपके जो इक्वेशन निकलते हैं वो होते हैं ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। इसके इक्वेशन निकलते हैं ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर।
सर, इसे इतना इतना ऐसे हो जाएगा सर। ये
जी क्या करें मैम?
कह रहे हैं कि डायरेक्ट 2016 को 3 से डिवाइड कर दीजिए ना।
हाँ हाँ 2016 को, बट एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको और बताने जा रहा हूँ ना, थोड़ा सा डिफरेंस है क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पे X square plus X plus one है तो X cube minus one equal to zero का इक्वेशन बनेगा, बट अभी जो आपके पास में इक्वेशन है वो है X square minus X plus one equal to zero. तो जो आपके रूट्स निकलेंगे वो थोड़े से डिफरेंट निकलेंगे, वो माइनस ओमेगा और माइनस ओमेगा स्क्वायर निकलेंगे क्योंकि जस्ट नेगेटिव रूट निकलेंगे। तो यहाँ पे एक्चुअली अपने पास ओमेगा नहीं होगा, अपने पास यहाँ पे माइनस ओमेगा और माइनस ओमेगा स्क्वायर होगा, बट इवन नंबर है तो कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो चलिए, तो ओमेगा की पावर 2016 ही हो जाएगा और ये ओमेगा स्क्वायर की पावर 2016 हो जाएगा। तो इसको तो पहले देख लेते हैं, ओमेगा की पावर 2000, इसको अंदर बाहर कर दो आप लोग, ओमेगा की पावर 2016 और इसको ओमेगा की पावर 2016 करके दो को बाहर कर दो, अंदर बाहर कर दिया। अब 2016 में तीन का भाग दे दिया तो तीन से छः बार अठारह, दो कटा इक्कीस, तीन सात इक्कीस, और ये कितना आ गया छः, मतलब वाह भाई।
कट जाएगा सर कम्प्लीटली।
तो भाई ओमेगा की पावर तीन की पावर दो सौ कितने बार आया, छः सौ बहत्तर, और यहाँ भी आ जाएगा कितना, ओमेगा की पावर तीन की पावर छः सौ बहत्तर की पावर दो, तो इसकी वैल्यू वन की पावर कुछ भी होगी वन, और इसकी भी वैल्यू,
वन ही आएँगे सर।
इसकी वैल्यू भी वन ही आएगी।
ये सर ओमेगा क्यूब वन है ना, तो वन के पावर कुछ भी करेंगे तो वन ही आएगा ना।
हम्म। देखिए, हम्म, ये बात है, वन आएगा, ठीक। तो आंसर कितना हो जाएगा इसका, टू। चेक करते हैं आंसर। हम्म, आंसर गलत आ रहा है।
तो सर कहीं गड़बड़ी हुई होगी।
हम्म, आंसर इसका माइनस वन दिया ऑप्शंस में। चलिए फिर से चेक करते हैं। अपने पास एक रूट है माइनस ओमेगा की पावर 2016 और एक रूट है माइनस ओमेगा स्क्वायर की पावर 2016, ठीक। तो यदि इसको मैं पूरा मल्टीप्लाई कर दूं तो ये ओमेगा की पावर 2016 हो जाएगा और प्लस ये ओमेगा की पावर दो गुणे छः बारह और दो एक दो एक तीन हो जाएगा और जीरो और चार, मतलब ओमेगा की पावर 2016 प्लस ओमेगा की पावर 4032। अब देखते हैं, अब पता चल जाएगा। देखो छः एक सात और सात और दो नौ, मतलब ये ओमेगा का पावर फुल क्यूब है,
सर देखिए ना, वो फोर जीरो थ्री टू है ना।
ओमेगा की पावर थ्री की पावर एन है। तीन दो पाँच, पाँच और चार नौ, ये भी ओमेगा की पावर थ्री का कंप्लीट बन रहा है।
यही तो।
गलत दिया आंसर, दो ही आएगा आंसर, है ना।
Yes sir.
हम्म, कोई चांसेस ही नहीं है इसको अलग कुछ होने के इसके। सर बोलिए, आप भी बताइए, अपना इनपुट दीजिए।
सर लग रहा है आंसर में मिसप्रिंट हो सकता है।
हाँ, आंसर में इसके मिसप्रिंट है। चलिए फिर भी ग्रुप में डाल देते हैं इसको, देखते हैं यदि कोई बता पाएगा तो अच्छी बात है। चलिए आगे करते हैं, तो आगे आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है रूट टू प्लस, ये भाई क्या दिख रही है, एपी दिख रही है, two root two, two root three root two, four root two के चौबीस पदों का योग। तो ये तो डायरेक्टली एपी दिख रही है, बताइए भाई क्या होगा इसका आंसर।
जी सर, एस एन वाला बड़ा वाला फार्मूला लग जाएगा एपी का।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, एस एन वाला फॉर्मूला लग जाएगा। कितने पद हैं? चौबीस पद हैं, तो चौबीस बटे दो यानी कि बारह, टू ए यानी कि two root two plus N minus one यानी कि तेईस इंटू डी, डी का वैल्यू कितना आएगा?
Two A plus two root two plus N minus one मतलब
Two, two root two, root two आ जाएगा।
डी डी मतलब टू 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 ना सर।
तो तेईस बार रूट टू और दो बार रूट टू बोले तो पच्चीस बार रूट टू, तो बारह गुणे पच्चीस बार रूट टू, और पच्चीस गुणे बारह कितना होता है बताइए? तीन सौ। पच्चीस दाम दो सौ पचास और पच्चीस बारह तीन सौ, आंसर तीन सौ रूट टू, सही जवाब। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस। लो एल्जेब्रा आ गई, algebra. A plus B plus C greater than zero है और ए बी सी का मान वन है, A B A into B into C equal to one, तो बताइए कि इसका कम से कम मान किसके द्वारा दिया जा सकता है?
सर इसका ऑप्शन डी होगा।
हम्म देखिए A B C greater than zero है और A into B into C equal to one है, तो मैडम क्या आपने ए बी सी तीनों वन वन ले लिया?
डी होगा सर। Yes sir.
हम्म तो सही है, ट्रिक लगाइए इसमें, वैसे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। A equal to one, B equal to one और सी इक्वल टू वन, तो पुट कर देंगे तो one upon one into one plus one two, ये भी वन प्लस वन टू, ये भी one plus one two, three by two यानी डेढ़।
One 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 three by two आ जाता।
चलिए और कोई मेथड है किसी के पास इसकी? मैडम आपने भी ऐसे ही किया?
Yes sir.
जी देखिए भाई अगला सवाल है, वर्गों का योग निकालना है। One square plus three square plus five square plus two N minus one का स्क्वायर, तो बताइए क्या होगा। तो इसको शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, काय को इसका सीधा फॉर्मूला लगाएँ। अगर हम एन इक्वल टू दो ले लेते हैं, एन इक्वल टू वन में क्योंकि आंसर मैच हो जाएगा ऐसा लग रहा है, इसलिए मैं एन इक्वल टू दो ले लेता हूँ। तो एन इक्वल टू टू ले लेता हूँ तो दो पद, तो two into two four minus one यानी कि थ्री का स्क्वायर, तो एस टू कितना निकलेगा मेरे पास, वन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर बोले तो तीन और दस निकलेगा। चलो अब एन की वैल्यू पर पुट करो टू और देखो दस किसमें दे रहा, तो ऑप्शन ए में वन बाई थ्री टू और चार गुणे दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार चौके सोलह माइनस वन यानी कि कितना पंद्रह, तो तीन पाँच पंद्रह यानी पहला ही आंसर दस आ गया। लियो भाई अब चेक करते हैं अगले वाले में N into four square minus one same है, सिक्स आ गया है, तो कभी नहीं हो सकता सी को गोली मारो। हाँ इनको चेक करना पड़ेगा, तो वन अपॉन थ्री एन का मान है two into four into two का स्क्वायर चार चौके सोलह प्लस एक सत्रह, बहुत बढ़िया। तो सोलह प्लस एक सत्रह, और तो ये हो ही नहीं सकता है क्योंकि सत्रह आ गया इसमें। और अगला है one upon six into two, और चार चौके सोलह स्क्वायर प्लस एक हो गया कितना, फिर से सत्रह बन गया भाई साहब।
यही होगा sir.
तो सत्रह तो किसी से कटता कुटता है ही नहीं है, तो हो ही नहीं सकता। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ इसका, ए ऑप्शन से। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव चलते हैं। ओ भाई ये भी मेरे को लग रहा ऑप्शन से रख के इसको चेक कर लेना चाहिए। कह रहा है इनका न्यूनतम मान कितना होगा जिसके लिए सात सौ बराबर है।
यस सर, ऑप्शन सही ठीक है।
तो अगर आप वन और एन का वैल्यू अगर आप चार रखते हैं तो चार मतलब चार माइनस वन आएगा। सात सौ से बराबर के लिए कह रहा है चार माइनस वन। अगर आप पाँच रखते हैं तो पाँच यानी इक्यासी, और तीन की पावर छः माइनस वन यानी तीन की पावर पाँच, तीन की पावर पाँच मतलब इक्यासी गुणे तीन मतलब दो सौ तिरालीस। ठीक है, तो चलिए यदि तीन की पावर पाँच रखते हैं तो दो सौ तिरालीस, तीन की पावर छः रखे हो, अगर एन की वैल्यू छः रखे हो तो, तो छः पे यदि तीन दो सौ तिरालीस, उससे कम कितना हो जाएगा इक्यासी, उससे कम सत्ताईस, उससे कम नौ, और फिर तीन, और फिर वन, ऐसे चलेगा क्योंकि वन से स्टार्ट है। तो और एक और तीन चार, चार और नौ चार तेरह, तेरह और सात बीस, बीस और एक इक्कीस, बाईस तेईस चौबीस, चार आ गया, कैरी आई दो, दो दो चार, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, ठीक है ना, सोलह, कैरी आई एक और दो और एक तीन, तीन सौ चौंसठ चाहिए सात सौ से बड़ा, तो एन का मान होना चाहिए सात, एन इक्वल टू सात ही होगा। डन, क्लियर है सबको?
Yes sir.
ठीक। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, देखो भाई क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर छब्बीस। एक परीक्षार्थी बारह प्रश्नों से इसे सात प्रश्न का उत्तर देना है, मतलब टोटल में कुल परीक्षा प्रश्न बारह हैं, उसमें से उत्तर कितने का देना है, आंसर देना है उसको सात का। प्रत्येक खंड में छह प्रश्न हैं, ओके, मतलब बारह के दो पार्ट किए गए हैं, एक है छः, दूसरे में भी है छः। परीक्षार्थी को प्रत्येक खंड के पाँच से अधिक प्रश्न नहीं करने हैं, मतलब भाई साहब इसमें से पाँच अटेम्प्ट करने हैं और इसमें से पाँच अटेम्प्ट करने हैं, बट सुनो टोटल सात देने हैं, तो इसमें भी पाँच अटेम्प्ट कर सकता है, इसमें भी पाँच अटेम्प्ट कर सकता है। बताइए कुल कितने तरीकों से हल किया जा सकता है। ओके, तो देखिए टोटल छः हैं, छः में से इसमें से पाँच अटेम्प्ट करता है और सात के वो उत्तर दे रहा है। तो क्या तरीका होगा? पहले पेपर में भाई साहब उसने पाँच क्वेश्चन ले लिए छः में से, अगले में से छः में से पाँच और दो सात ले लिया। फिर ऊपर वाले के कम करते जाओ, नीचे के बढ़ाते जाओ, सिक्स सी फोर और सिक्स सी थ्री। फिर ऊपर वाले को और कम करो, सिक्स सी थ्री और इधर कितना आएगा, सिक्स सी फोर। फिर ऊपर वाले में दो पंच, दो आंसर के जवाब दे दिया और नीचे वाले में पाँच आंसर के जवाब दे दिया। चलो तो सिक्स सी फाइव कितना होगा, सिक्स सी होगा, सिक्स सी टू मतलब कि ऊपर दो कदम पीछे छः गुणे पाँच और नीचे भी दो कदम पीछे दो गुणे एक प्लस सिक्स सी फोर मतलब ऊपर चार कदम पीछे और सिक्स सी थ्री, ये तो दोनों सेम ही आएंगे, ऊपर चार कदम पीछे यानी छः पाँच चार तीन और इधर चार तीन दो एक और सिक्स सी थ्री ऊपर तीन कदम पीछे छः पाँच चार और नीचे भी तीन कदम पीछे तीन दो एक। ठीक है भाई। अच्छा सिक्स सी थ्री और सिक्स सी फोर दो बार मल्टीप्लाई हुआ है तो इसी को मैं दो का मल्टीप्लाई कर दूं, और सिक्स सी टू और सिक्स सी फाइव भी दो बार मल्टीप्लाई हुआ है तो इसी को मैं दो बार कर देता हूँ। बहुत बढ़िया। चलिए जी, दो से दो कैंसिल हो गया, इधर चार तीन, ये चार तीन से चार तीन कैंसिल, ठीक है, इधर दो से दो कैंसिल, इधर क्या हो जाएगा, तीन से दो बार छः हो गया और इधर दो से तीन बार छः हो गया। चलिए अब कर दें मल्टीप्लाई, ऊपर है छः पंचे तीस, तीस गुणे छः एक सौ अस्सी, मतलब आंसर एक सौ अस्सी से ज़्यादा है। <clears throat> ऊपर कौन कौन बच गया है, तीन गुणे पाँच पंद्रह, पंद्रह और दो गुणे पाँच गुणे चार, पंद्रह गुणे दो पंचे दस और दस चौके चालीस, पंद्रह गुणे चालीस, एक सौ अस्सी प्लस पंद्रह चौके साठ, छः सौ, तो छः सौ और एक सौ अस्सी कितना हो गया, सात सौ अस्सी। तो करेक्ट आंसर इसका डी होगा, सात सौ अस्सी। चलिए जी, बहुत अच्छे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, Question number twenty six done. अगला क्वेश्चन है इकाई क्रमचय समूह कैसा होता है। इकाई क्रमचय समूह, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन बताना है इकाई क्रमचय समूह कैसा होता है। तो याद रखिए यह जो होता है सम क्रमचय समूह होता है। इसको आपको रटना पड़ेगा कि इकाई क्रमचय समूह जो होता है एक प्रकार का इवन यानी कि सम क्रमचय समूह हुआ करता है। नोट कर लीजिए इसको, इकाई क्रमचय समूह।
समूह जो होता है कैसा होता है? श्रम क्रमचय समूह होता है। ठीक है मित्रों, तो ये थी आज की हमारी मैथ बूस्टर क्लास। और अगले क्रम में हम अगले इसके जो क्वेश्चंस हैं 25 के आगे, 27 के आगे, वो हम कल आपको कराएंगे। ठीक है, इसका वीडियो जो है कुछ ही देर में ग्रुप में अपलोड कर दिया जाएगा, तो जो हमारे साथी नहीं पढ़ पाए हैं आप उनको शेयर कर सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।